सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको जो Electric Metre है उसका बिल कैसे चेक करें, उसका यूनिट कैसे चेक करें, उसमें जो रेड लाइट ऑफ ऑन होता है, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। सो देखिए ये जो ये जो देखो ये हमारा इलेक्ट्रिक पोल से आया है इनपुट। सो चलिए मैं दिखा देता हूँ इलेक्ट्रिक पोल से कहाँ से। सो देखिए यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक पोल है वहाँ से आया हुआ है वो वाला वायर। सो देख सकते हो ये हमारा लेफ्ट साइड में जो कि ये आया है ये वाला वो है इलेक्ट्रिक पोल से आया है, वो है हमारा इनपुट। सो देखिए यहाँ पे थोड़ा डायग्राम भी बना हुआ है जो कि हमारा कौन सा इनपुट एंड कौन सा आउटपुट है। ये हमारा फेज वाला जाएगा इनपुट का एंड उस साइड में है वो हमारा आउटपुट का जो कि इनपुट जाएगा। सो देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है एंड आप देख सकते हो, मैं आपको समझा देता हूँ। सो देखिए ये है हमारा आउटपुट जो कि यहाँ से बाहर निकलता है, यहाँ से हम लोड जोड़ जोड़ सकते हैं, यहाँ से गए हमारे घर की तरफ। सो यहाँ ये देखो ये ब्लैक वाला वायर। सो देखिए ये किस टाइप से इलेक्ट्रिक मतलब रीडिंग लेता है। यहाँ पे देखिए जो फेस वाला वायर है ये है हमारा न्यूट्रल वाला वायर, न्यूट्रल डायरेक्ट इस साइड पे पहुँच जाता है एंड जो फेस वाला वायर है ये आपको यहाँ से डायरेक्ट जाता है मीटर के अंदर। अंदर जाने के बाद यहाँ पे कॉयल लगा हुआ है, वहाँ से होते हुए यहाँ पे डायरेक्ट आता है। सो वहाँ पे एक कॉयल लगा है, उस उससे आप पता कर सकते हैं मतलब वो कितना हम इलेक्ट्रिसिटी खर्च कर रहे हैं वो चेक करता है। एंड यहाँ पे देखिए मेन जो कि है इसका बार कोड और ये है आपका मीटर का नंबर और ये जो कि फोटो में लिखा हुआ है कौन सा आपका फेस एंड न्यूट्रल जाएगा। ये देखिए ये हमारा मीटर सीरियल नंबर और ये देखते हो ये हमारा जो रेड लाइट जलता है वो वाला लाइट जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है सोलह सौ बार अगर बिल ब्लिंक करता है मतलब ऑफ ऑन होता है, रेड जलता है एंड ऑफ होता है तो हमारा एक यूनिट खर्च होता है। सो ये है और उसके ऊपर जो कि ये हमारा मेन डिस्प्ले, यहाँ पे हमें सब कुछ फंक्शन शो होता है। तो चलिए मैं एक एक फंक्शन क्या शो होता है मैं आपको बता देता हूँ डिस्प्ले के अंदर। उससे पहले आपने अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बगल में घंटी को ऑल पे सेट करके रखना। सो देखिए ये है हमारा मीटर, यहाँ पे सब कुछ आप चेक कर सकते हो, maximum demand, power factor, voltage, date, तारीख एंड यूनिट, कितना वो यूनिट पहले महीने का था, इस महीने का कितना है, सब कुछ। सो देखिए हमारा कि कितना कितना हमारा मैक्सिमम लोड है, ये सब कुछ हम चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये फर्स्ट जो कि ज़ीरो ज़ीरो कंडीशन पे है, उसके बाद हमारे यहाँ पे शो करता है एंड बटन प्रेस करके हम जो कि मोड चेंज कर सकते हैं। देखिए ये सबसे पहले हमारा दिखाता है टाइम। सो यहाँ पे देखते हो टाइम का जो घड़ी का निशान है, उसके बाद आता है हमारा डेट। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए हमारा टाइम जो कि दस छत्तीस, ये है हमारा डेट एंड ये देख सकते हो वोल्टेज जो कि दो सौ उनतीस पॉइंट सत्ताईस ऐसे, एंड ये है हमारा कुछ एम्पियर जो कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट इलेवन है। एंड उसके बाद है ये देखते हो ये के डब्ल्यू एच, ये हमारा यूनिट, ये सबसे मेन रोल है जो कि हमारा बिल चेकिंग में होता है। मीटर बैठ बैठा हो तब से लेकर हमारा सात सौ कुछ यूनिट था। सो ये हमारे देखते हो मैक्सिमम डिमांड, मतलब मैक्सिमम हम इतना ही यूज़ करते हैं, लोड डालते हैं इस हमारे घर पर। उसके बाद ये देखते हो मैक्सिमम डिमांड कितने तारीख पर हम डाले थे और कि ये देखो कितने टाइम पर हम डाले थे, ये भी हमें मेंशन मतलब चेक बता देता है ये वाला मीटर।
एंड उसके बाद आता है ये देखते हो ये हमारा पावर फैक्टर जो कि ये नौ सौ सत्ताईस अठारह, मतलब नौ सौ है तो ठीक ठाक है पावर फैक्टर, जो कि हमारा वन होना चाहिए, मतलब वन हज़ार होना चाहिए, उससे कम है तो ठीक ठाक है। उसके बाद ये सकते हो ये हमारा कुछ उससे पहले महीने का ये था सात सौ कुछ, उससे पहले महीने का था तो छः सौ हमारा यूनिट छः सौ सेवेंटी सेवन, उससे पहले महीने का था जो कि ये छः सौ चार। और ये हमारा बैक जो कि पाँचवें महीने में था वो कि पाँच सौ इक्यावन, एंड जो बैक छः महीने था वो हमारा पाँच सौ सेवेंटी फोर था। एंड ये हमारा मैक्सिमम डिमांड जो फर्स्ट महीने का था वो ये था, एंड वो कितना तारीख पर था एंड वो कितना टाइम पर था, सब कुछ एक्यूरेट बता देता है ये वाला मीटर। उससे जो बैक जो कि दो महीने था वो उसमें कितना था, देखिए ग्यारह तारीख मतलब तेईस तारीख को था एंड ग्यारह थर्टी के बाद हमने इसको यूज़ किया था। तो सब कुछ एक्यूरेट बता देता है। ये उतना आपको मैटर नहीं करता, आपको सिर्फ यूनिट मैटर करता है कि आपने अपने घर का कितना यूनिट है एंड कितना यूनिट आपने खर्च किया है। सो चलिए सबसे पहले मैं आपको यूनिट को रोल को आपको समझा देता हूँ। दोस्तों यूनिट को के डब्ल्यू एच में कैलकुलेट किया जाता है। सो जो कि आपको जो यहाँ पे के डब्ल्यू एच आएगा वो आपका यूनिट है। जो आप बटन ऐसे सिंपली प्रेस करते रहे, देखिए ये टाइम डेट ये सब कुछ बता बताता है। एंड ये देखो ये के डब्ल्यू एच ये है आपका यूनिट, जो कि ये देखते हो मीटर जब से बैठा हूँ तब से लेकर आज तक सात सौ छत्तीस यूनिट है। यानी हमारा पिछले महीने का कितना है उससे अभी सात सौ छः सौ यूनिट जॉइंट होगा, तो वो कितना है पता करना है आपको। इसे बटन सिंपली प्रेस करना है, प्रेस करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। सो देखिए यहाँ पे आपका आया के डब्ल्यू एच वन, मतलब पिछले महीने का जो कि यहाँ पे देखो के डब्ल्यू एच एच वन, ये हमारा पिछले महीने का जो यूनिट है वो कि हमारा था सात सौ इक्कीस यूनिट था। उसके बाद हमारा जो कि बिल बाहर आ चुका था सात सौ इक्कीस से लेकर आज तक जो कि कितना हुआ टोटल हमारा पंद्रह हुआ सात सौ छत्तीस, तो इनमें से सात सौ इक्कीस माइनस हो जाएगा तो हमारा पंद्रह यूनिट है। सो इस टाइप से आप चेक कर सकते हो आपका यूनिट। सो दोस्तों I hope आपको पता चल चुका है किस टाइप से आप यूनिट चेक कर सकते हो। सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बता दिया हूँ। एंड इस टाइप से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ज़रूर। सो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए thank you so much. मिलता हूँ।